अगर हमारे निर्णय में ताकत न होती तो इन लोगों की नींद हराम जो हो गई है ना, वो नहीं होती। ये झूठ और अफवाहें फैलाने के लिए उनको मैदान में आना पड़ा है तो नहीं। इसका मतलब इसका मतलब हुआ कि हमने सही काम किया है, देश के लिए काम किया है, राजनीति से ऊपर उठ करके काम किया है, तब जाकर के इनकी नींद खराब हो गई है। और इसलिए झूठ बोलना, अफवाह फैलाना, यही उनके पास बचा हुआ है। साथियों, सबका साथ सबका विकास हमारी सरकार की कार्य संस्कृति का मूल मंत्र है। आजादी के बाद पहली बार केंद्र की भाजपा सरकार ने इतनी बड़ी पहल की है। संविधान में संशोधन करके सामान्य वर्ग के गरीबों को शैक्षणिक संस्थाओं और सरकारी सेवाओं में 10 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है। उन्होंने तो कभी सामाजिक न्याय के लिए ऐसा कुछ किया नहीं, और जब हमने किया तो वो सोते हुए पकड़े गए। 48 घंटे में यह बिल पारित हो गया और यह लोग अभी भी बेहोशी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। और जब जनता के व्यापक हित में हमने ऐसा ऐतिहासिक फैसला लिया है तो पॉलिटिकल पार्टियों का विरोध या फिर उनकी ऐसी चालें स्वाभाविक हैं। अगर संविधान में संशोधन न किया होता तो ये संभव नहीं था। संविधान में संशोधन किए बिना कोई भी पार्टी निर्णय करती तो मैं खुद उसका आलोचना करता। जो लोग मुझे कहते हैं कि मैंने फैसला चुनाव के लिए किया, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि देश में चुनाव कब नहीं होता है भाई? अगर मैं इससे पहले थोड़ा फैसला करता, दो तीन महीने पहले, तो लोग बोलते कि पांच राज्यों के चुनाव के फायदे के लिए किया। अगर उससे पहले करता तो कहते कि कर्नाटक के चुनाव के फायदे के लिए किया। अगर उससे भी पहले करता तो कहते कि गुजरात के चुनाव के फायदे के लिए किया। हमारे यहां चुनाव तो बारह महीना चलते रहते हैं जी। तो सवाल यह है कि आखिर में ये फैसला कब करता? और संविधान संशोधन ये इसकी मूल बात है।
और जो लोग आठ लाख रुपए की लिमिट की बात कर रहे हैं तो मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि देश में ओबीसी क्रीमी लेयर का कट ऑफ भी आठ लाख रुपए है। इसी हिसाब से इनका भी कट ऑफ आठ लाख रखा गया है। जहां तक इनकम टैक्स की बात है, जहां तक इनकम टैक्स की बात है, तो ढाई लाख की छूट तो व्यक्तिगत आमदनी पर है, जबकि आठ लाख रुपए की लिमिट ये जो आरक्षण है उसमें वो पूरे परिवार के लिए है।